हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल VEER science PROJECT में। तो जो मेरे हाथ में छोटा सा डिवाइस देख रहे हो, ये छोटा है मगर बहुत ही पावरफुल है। पिछले वीडियो में मैंने आपको वोल्टेज रेगुलेट करने के लिए जो आ, मशीन बना के दी थी, ये उससे भी ज़्यादा पावरफुल है। इससे आप ड्रिल मशीन, कटर, ग्राइंडर सारी चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो छोटा सा डेमो यहाँ पे, देन सारा डेमोन्स्ट्रेशन और इसका पावर लोड सब कुछ आगे वीडियो में आपको मिलेगा लास्ट में। तो छोटा सा इंट्रो देन शुरू करते हैं इसे बनाना। तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करिए मुझे। और सबसे पहले शुरू करते हैं B T forty one six double zero B से, ठीक है। छः सौ वाट का लोड लेता है, एक चैनल ट्रायक है ये हमारा इनडायरेक्टली, ठीक है। इसमें पिन आउट्स आपको बता दिए ए वन, ए टू और क्या कहते हैं गेट पिन होती है। तो सबसे पहले थर्म थोड़ा सा हम लेंगे इस पर थर्मोस्टेट कंपाउंड, और कंपाउंड के ऊपर लगाने के बाद इसको हीट सिंक पे टाइट करेंगे। एल्युमिनियम की हीट सिंक आप लीजिए अगर आपको अच्छे लोड पे चलाना है, मतलब बढ़िया से लोड देना और चाहते हो कि ये ख़राब ना हो जल्दी, तो बस एल्युमिनियम की शीट पे लीजिए और किसी भी एल्युमिनियम के टॉप पे इसको बढ़िया से टाइट कर लीजिए ताकि ये गर्म हो तो ठंडा भी हो जाए। तो इस समय हम पैरेलल कनेक्शन दे रहे हैं। पैरेलल का मतलब पिन वन को पिन वन से, पिन टू को पिन टू से, पिन थ्री को पिन थ्री से कनेक्शन दे रहे हैं। तो पिन वन हमारी ए वन है तो ए वन को ए वन से कनेक्ट कर दिया और कोई शॉर्ट सर्किट नहीं है और ना बॉडी पे टच है, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको पर्टिकुलर दाएं बाएं से चारों तरफ से दिखा भी दे रहा हूँ, आप बिल्कुल वैसे ही करिएगा और पीसीबी भी बना लीजिएगा, ज़्यादा दिक्कत होगी तो हीट सिंक ऊपर से। देन उसके बाद हम कर रहे हैं ए टू का कनेक्शन ए टू से, मतलब तीनों पिनों को इनडायरेक्टली हम बिल्कुल एक्यूरेट, जैसे पिन नंबर वन है तो पिन नंबर वन को वन से, टू को टू से, थ्री को थ्री से कर रहे हैं। इसी तरीके से आप सीरीज़ में करके इसको और भी पावरफुल बना सकते हो। फिलहाल जितना बनाया है मैंने इतना आप लोग के लिए सफिशेंट है, बट और हाई फाई चाहिए होगा तो बिल्कुल सीक्वेंस ऐसे ही करना है। स्टार्टिंग में आपको ऐसे करना है, लास्ट वाले जो कनेक्शन है वो आपको समझ में आ ही जाएंगे। तो अभी गेट को भी हम गेट से ज्वाइंट कर रहे हैं, थोड़ा सा वायर नीचे से खिसका के दिखा रहा हूँ। और ओपन यहाँ पे इसलिए हम कनेक्शंस लगाना चाहते तो रंग बिरंगे तार लगा सकते थे, बट ऊपर से इसलिए लगा रहा हूँ ताकि आपको दिखाई पड़ सके कि कौन सा तार किस में जुड़ा हुआ है। तो बहुत ही जल्दी और छोटे से वीडियो में सब कुछ समझाएंगे। तो बस छोटी सी नीड बस इतनी है कि सपोर्ट कीजिए। पिछले वीडियो में आपने सपोर्ट किया तो इसमें भी करिएगा बिल्कुल। और ये देखिए हमने दाएं बाएं से चारों तरफ से आपको दिखा दिया। देन 470 के का वेरिएबल पॉट ले रहे हैं, इसी से हम इसका वोल्टेज कंट्रोल करेंगे कि जितना भी वोल्टेज चाहिए, ऑलमोस्ट 35 वोल्ट से लेकर 220 वोल्ट तक कनेक्ट करता है, ठीक है। तो वन टू थ्री हमने वेरिएबल की पिंस दे दी और ये हंड्रेड एन के चार सौ वोल्ट का एक पी एफ कैपेसिटर है, ठीक है। अगर ये नहीं मिलता है तो वन ज़ीरो फाइव भी आप लगा सकते हो, टू टू फाइव भी लगा सकते हो, बट चार सौ वोल्ट के आसपास का होना चाहिए। तो वेरिएबल का पिन वन और टू हमने शॉर्ट कर दिया कैपेसिटर के एक लेग से, और कैपेसिटर का जो ओपन लेग था उसको ए वन पे लगा दिया। ए वन हमारे जो हैं ट्रैक के वो दोनों आप देख लो आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो मतलब दोनों ए वन को हमारी सप्लाई मिल चुकी है यहाँ से। और ये हमारा डी बी थ्री एक डायक है, आप इसको डायक के नाम से मांगोगे तो मार्केट में मिल जाएगा आसानी से। और इसकी जो कॉस्ट है, इस कॉस्ट में भाई एक नॉर्मल फैन रेगुलेटर नहीं मिलता, तो इतना ही सस्ता है, इतना आप समझ लो, मगर बहुत ही पावरफुल है। सारा डेमोन्स्ट्रेशन आप आगे देख लोगे।
तो इसको पिन नंबर वन पे कनेक्ट किया, देन डायक का दूसरा जो पिन था उसको, मतलब दूसरा ओपन पोल जो था उसको हमने गेट पे कनेक्ट कर दिया। डायक में कोई प्लस माइनस नहीं होता, ये दोनों सब दोनों साइड से सप्लाई पास कर सकता है इसी सप्लाई को, ठीक है। मतलब इसका कोई पोल नहीं होता प्लस और माइनस का। तो डायक लगने के बाद अब आते हैं थोड़ा सा आगे। ये दो वाट का हमारा टेन के का रेजिस्टेंस, ठीक है। कलर कोड इसका है ब्राउन, ब्लैक, ऑरेंज। इसको पिन नंबर थ्री पे कनेक्ट कर रहे हैं वेरिएबल पॉट के, और देन जो ओपन लेग है इसकी, मतलब एक लेग जो बची है उसे ए टू पे कनेक्ट करना है। ये ऊपर से दिखा रहा हूँ। और वायर्स थोड़े से अच्छे हैवी वायर्स यूज़ कीजिएगा। ये जो वायर्स हम यूज़ कर रहे हैं ये भी कमज़ोर नहीं है, मजबूत है। देन हमारा फैन रेगुलेटर बन गया है इनडायरेक्टली, मतलब मोटर रेगुलेटर। अब इसको इनपुट दे रहे हैं तो ए वन पे हम जो भी सप्लाई देते हैं वो हमारी ए टू से आउट होती है वेरिएबल के थ्रू, ठीक है। और ये सॉकेट है, हम सॉकेट भी लगा के आपको लगे हाथ दिखा दे रहे हैं, मतलब सारा डेमोन्स्ट्रेशन बिल्कुल नाक के सामने कर रहे हैं ताकि कुछ भी फेक ना रहे या आपको कहीं से कन्फ्यूजन हो कि क्या सही है क्या गलत। और न्यूट्रल और फेस का कोई चक्कर नहीं होता, बस आपको कनेक्शन बिल्कुल ऐसे ही देना है, ठीक है। ए टू हमारा आउट करेगा तो ए टू पे एक सॉकेट लगा दिया, और ए वन जो हमारा था वहाँ पे हमको इन देना रहता है, चाहे वो न्यूट्रल का इन हो चाहे फेस का, क्योंकि कनेक्शंस पूरे हो जाते हैं लगने के बाद। देन इंडिकेशंस के लिए हम एक हंड्रेड के का रेजिस्टेंस ले रहे हैं। इसे जो हमारा आउटपुट निकलता है न्यूट्रल और फेस का, उसी पे बिल्कुल लगाना है। मतलब ए टू पे हमने लगा दिया तो वेरिएबल जब भी आप करोगे तो इसका इंडिकेशन जो है वो लो और हाई होगा। और ये एलईडी है, एलईडी के प्लस माइनस का भी कोई इशू नहीं है, प्लस या माइनस चाहिए जिस तरफ लगा दो, ये दोनों ही कंडीशन पे एलईडी ग्लो करेगी। और जितना वोल्टेज इस पर पास हो रहा होगा उसी के हिसाब से इसकी रोशनी तेज़ होगी और धीमी होगी। तो ये हमारा पूरा डन हो गया। देन ये पावर कॉर्ड हमने ली, एक नॉर्मल सी कॉपर की है, ये भी फिलहाल अच्छी है, और इसको हमने जोड़ दिया इनपुट पॉइंट पे हमने जो बनाया हुआ था। और देन अब 220 वोल्ट का इस पर हम लोड देते, मतलब पावर लगाते हैं और कनेक्शंस आगे फॉरवर्ड करते हैं। तो देन ये हमारा 220 वोल्ट का भाई छोटा सा बोर्ड है हमारा, जो हैंडमेड है भाई, लगा दिया। ये लाइट जो ब्लिंकिंग आपको दिख रही है ये फिलहाल कैमरे पे दिख रही है, नॉर्मली नहीं दिखती है। तो आप इसको यहाँ से तेज़ करोगे तो इसकी लाइट ग्लो बढ़ जाएगा, और जैसे धीमा करोगे वो धीमा हो जाएगा। फिलहाल ब्लिंकिंग के कारण आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, बट एक्चुअल में ये आपको दिखाई पड़ेगा जब आप लगा लोगे। और ये हमारी बॉश की एकदम मतलब बॉश की हमारी angle grinder, sorry angle grinder है। इसको टेस्ट करा के आपको दिखा रहा हूँ, और तार इसलिए लपेट के रखें ताकि आपको ये नहीं लगे कि कहीं और से कनेक्शन ले लिया। तो मोटर स्टार्ट कर दी, इसकी स्पीड और साउंड दोनों सुनिए, ठीक है, आपको ताकि जज हो जाए कैसा चल रहा है कैसा नहीं। तो लोड पे भी चलेगा ये भी आधे अधूरे लोड पे, इसलिए इशू नहीं है। देन अभी देखिए मैं इसको तेज़ कर रहा हूँ और इसकी मतलब साउंड भी तेज़ हो रहा है मोटर के घूमने का, और देन डाउन कर रहा हूँ तो डाउन भी हो रहा है। तो मतलब आप जितनी चाहे उतनी स्पीड कर सकते हो इसकी बिना किसी दिक्कत के। तो अब एंगल ग्राइंडर आपको जैसे चेक कराना था चेक करा दिया। इससे भी हैवी लोड के आप मशीन से इस पर चला सकते हो, मतलब 1500 वाट आराम से ये सपोर्ट कर लेता है। पर आप रिकमेंडेड मानो कि 1200 वाट की मशीन कोई भी ये आराम से दौड़ाएगा। तो बिल्कुल स्लो कर दिया और देन इसको निकाल दे रहे हैं। और सेफ्टी रखिएगा भाई, कुछ सर्किट नहीं छुइएगा, नहीं करंट मार देगा बहुत गंदा।
ठीक है। और देन अब एक नॉर्मल सी ड्रिल मशीन जो मेरे पास अवेलेबल है भाई, मैंने वो लगाई। इस पर आप हैमर हैमर भी लगा सकते हो, बिंदास चलेगा। तो इसको मैं चला के दिखा रहा हूँ, धीरे धीरे पॉट से बढ़ा रहा हूँ और देखो आप मस्त कैसा चल रहा है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसमें कुछ कमी तो नहीं दिख रही है आपको। भाई एकदम आपके सामने और यूज़ करेंगे अभी सर्किट को, इसलिए आप टेंशन नहीं लो, बिल्कुल परफेक्ट सर्किट है। और सारे तार लपेट के रखें ताकि ये ना रहे कि आउट कनेक्शन लेके काम कर रहा हूँ। तो बस सारा डेमोन्स्ट्रेशन जो कुछ था यहाँ पे दिखा दिया, और जैसे आपने पहले सपोर्ट किया वैसे ही सपोर्ट कीजिए, क्योंकि इस समय तो यूट्यूब ने वैसे ही लंका लगा के रखी है, किसी भी वीडियो को प्रमोट नहीं होने दे रहा है यूट्यूब, इस कंडीशन पे आ गया है। तो बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं और अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब मेहनत इतनी कर रहे हैं और देखने वाला कोई नहीं है। कोशिश रहती है, लेट प्रोजेक्ट आते हैं तो उसके पीछे रीज़न रहता है, आपके लिए कुछ स्पेशल और अच्छा ढूंढ रहे होते हैं, इसलिए वीडियोस लेट हो जाती हैं। बस यही कहना है। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, और इसके बाद के जो प्रोजेक्ट्स आएंगे वो आपके रिमोट कंट्रोल्ड और इससे भी ज़बरदस्त वेरिएबल सप्लाई होंगे। तब तक टेक केयर, बाय बाय।